हेलो फ्रेंट्स आज हम कबान देखेंगे पैटन फीचर का केसा यूज़ करते हैं सबसे पहले हम एक स्केज बनाते हैं स्केज करते हैं, मैंने इस प्लेंट करा, मैं बनाऊंगा एक सर्कल बनाता हूं मैंने इसको 100 का डामिटल दिया, अब इसको फिनिस स्केज करा, एक स्टूट पर क्लिक करा, इसको मैंने दिया 30, प्रिंटा, इसको मैंने इसको एक स्टूट कर दिया, इसको मैं हाइट कर रुका हूं अब मैं इस पर एक स्केज और बनाता हूं, स्केज पर दिया मैंने इसको ओके करा, इसको उपर में एक सर्कल बनाता हूं, एक छोटा सा, इसको डामेटर देता हूं इसको पर दी ट्यामेटर दिया में, इसको एक स्टूट कर दोते हैं, लेकिन इसको करने के बजाए हम इसको सब्स्ट्रेक कर दे रहे हैं, इसको बुलियन को गए, सब्स्ट्रेक करा, रिवास डारेक्शन, अपला है, ठीक है, तो अब यह होल बन गया, एक सेर्कल के बन गया, अब सब्सक्रों, यह जो होल है, इस होल को मुझे पूरे सर्कल पर रोटेट कराना है, मतलब ऐसे ही होल मुझे और चाहिए है यहाँ पर, एक, डो, तीन, चार, पांच, चे, बज़े से बारा, तेरा, मुझे होल चाहिए, ठीक है, तो उसके यह करता हूँ, पैटन फीचर में जाता हूँ, तो पैटन फीचर में जाकर, उस फीचर को सिलिक करता हूँ, जिसक बनाता हूं circular, circular पर click करा मैंने specify vector, मैं पूसता है vector, किस direction में करना है, मैं को via direction में करना है, तो जो भी हम pattern बनाएंगे, उसके direction उसके perpendicular होनी चाहिए, मैंने इस पर click करा, specify point, specify point पूछ रहा है, तो मैं point लेता हूं हमारा 00, कुपकि इस के चमने 00 को बनाया तो, okay, ठीक है, तो ये pattern show करने लग गया अभी, भी बनाया नहीं पूरा, यहीं देखता हूं, okay, तो यहाँ पर, suppose मुझे 20 pattern बनाने है, okay, तो count इसका 20 दे दिया, okay, वो इधर 360 divided by 20 कर दिया, okay, यह दे, तो इसने 20 circle बना दिया, मैं कम ले लेता हूं, मैं लेले count आस, ठीकिन यहाँ पर 360 divided by time करना पड़ेगा, okay, यह हो गया, अब इसको, इसका preview देखते है, apply, इसका preview कैसा दिख रहा है, यह देखते हैं, तो यह, इस तरह से, यह circular pattern, okay, और यह apply करा, और यह, okay, यह होगा हमारा pattern, इसको फिर टू स्क्रिज्ट में करके देख लेते हैं, तो यह थी circular command pattern में, okay, तो circular pattern, तो फिर आदी लेक्षे भी मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए, बाई!